क्या आप जानते हैं कि विकास के तरफ अग्रसर होते भारत के लिए प्रदूशन एक बड़ी समस्या है इस समस्या को जन्म देने वाले कूडे कच्रे को निप्टाना हमारे लिए किसी चिनौती से कम नहीं है हर रोज हमारे देश में हजार उटन कई प्रकार का कच्रा उत्पन्न होता है फिर चाहे ये प्लास्टिक कच्रा हो, पशु अपशेष्ट हो, फसल अपशेष हो, घरेलू कच्रा हो या फिर बायो मेडिकल वेस्ट के रूप में हो कच्रे का सही ढंग से प्रबंधन ही हमें एक प्रदूशन मुक्तवातावरण दे सकता है लेकिन ये तब ही मुम्किन है जब लोगों को कच्रा प्रबंधन की सही जानकारी हो स्वच भारत मिशन के तहट भारत सरकार ने हर तरह के कूड़े कच्रे के प्रबंधन की पहल की है देश के हर नागरिक तक ये संदेश पहुँचाने की कोशिश की है कि वेस्ट मैनेजमेंट के जरिये कैसे हम कच्रे को अवसर में बदल सकते हैं घरेलू कच्रे का निप्टान आसान है लेकिन बायो मेडिकल वेस्ट का प्रमंधन काफी जटिल है वरना ये प्रदूशन के साथ साथ बड़े पैवाने पर बीमारियां और महामारी का कारण बन सकता है क्या आप जानते हैं कि बायो मेडिकल वेस्ट क्या होता है? अगर नहीं, तो ये देखिए दरसल अस्पतालों से निकलने वाला कच्रा चाहे वो सर्जरी से निकले, दवाईयों से या फिर इलाज के दौरान निकलने वाली चीजों से ये सब बायो मेडिकल वेस्ट होता है इस कच्रे में काच वो प्लास्टिक की ग्लुकोज बोतलें, इंजेक्शन और सिरिंज, दवाउं की खाली बोतलें, वो उपियोग किये गए आईवी सेट, दस्ताने और अन्य सामगरी होती है इसके लावा इन में विभिन रिपोर्टें, रसीदें, वो अस्पताल की परचियां आदी शामिल है सिर्फ अस्पताल ही नहीं, बायो मेडिकल कच्रे के और भी स्रोत है नर्सिंग होम, डिस्पेंसरी यानी प्रात्मिक स्वास्थी केंद्र, मेडिकल कॉलेज, रिसर्च सेंटर, पैरा चिकित्सक सेवाएं, ब्लड बैंक, मुर्दा घर, शव परीक्षन केंद्र, पशू चिकित्सा कॉलेज, पशू रिसर्च सेंटर, स्वास्तिय संबंधी उत वर्गों में बाटा है, बायो मेडिकल वेस्ट, और शदिय पदार्थ, इसमें बची-खुची और पुरानी वखराब दवाएं आती हैं, रोगयुक्त पदार्थ, इसमें रोगी का मलमूत्र, उल्टी, पस वखुन की पट्टियां और मानव अंग आदी आते हैं, रेडियो वर लैब में प्रयुक्त होने वाले विभिन रासाइनिक पदार्थ आते हैं, इन सब के अलावा अस्पतालों से निकलने वाले कच्रे में कुछ पदार्थ जैसे दवाईयों के रेपर, कागज, रिपोर्ट, सुईया, बलड बैग, यूरीन बैग, पी-पी, किट, मास्क, दस्ताने आदी भी बायो मेडिकल कच्रे में ही शामिल किये गए हैं। विशिशग्यों की माने तो अस्पताल के कच्रों में से 85 फीसिदी कच्रा खतरनाक नहीं होता, लेकिन बाकी बचा 15 फीसिदी जानवरों और इनसानों को खतरनाक बीमारियां दे सकता है। ये कच्रा भले ही अस्पतालों के लिए मामूली कच्रा हो, लेकिन भारत सरकार और मेडिकल काउंसिल आफ इंडिया के मताबिक ये मौत का सामान भी साबित हो सकता है। जी हाँ, इस तरह के कच्रे के संपर्क में आने से लोगों को विभिन प्रकार की बीमारियां हो सकती हैं, जिनमें हेपेटाइटिस, कौविड-19 इत्यादी शामिल हैं। केंद्रिय प्रदुशन नियंतरन बोर्ड के अनुसार हमारे देश में रोजाना लगभग 146 टन बायो मेडिकल कच्रा उत्पन होता है। पिछले सिर्फ एक साल में 45,000 टन बायो मेडिकल वेस्ट निकला। आकड़े वाकई चौकाने वाले हैं और समस्या भी उतनी ही गंभीर है। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बायो मेडिकल वेस्ट कितना खतरनाक है और इसका सही प्रबंधन स्वस्त समाज के लिए कितना जरूरी है। इसके लिए हम थोड़ी सी सावधानिया अपना कर बायो मेडिकल कच्रे से खुद को और अपने पर्यावरण को प्रदूशित होने से बचा सकते हैं। जैसे बायो मेडिकल कच्रे से कैसे बचें? बायो मेडिकल कच्रे को हमेशा बंद थैलियों में रखना चाहिए। मिश्रित कच्रे को अलग-अलग करके निर्धारित प्रक्रिया के तहत उसका निस्तारण करना चाहिए। बायो मेडिकल और घरिलू कच्रे को नहीं मिलाना चाहिए। इससे सफाई कर्मियों में संक्रमन का खत्रा बढ़ सकता है नगर पालिकाओं में कच्रा नियमित रूप से उठाने की व्यवस्ता हो लैंडफिल साइट पर बायोमेडिकल कच्रा ना डाले यदि लैंडफिल पर कच्रा डालना भी हो तो इसे ततकाल 10 mm की मिट्टी की परत से ढखना जरूरी है आम जनता के साथ साथ अस्पतालों को भी बायोमेडिकल कच्रा निप्टान के लिए नियमों का पालन करना चाहिए सरकार के नियमों के मुताबिक बायोमेडिकल कच्रे को तीन तरह के बैगों में कलिक्ट किया जाना है इनमें येलो बैग, जलाने वाला कच्रा रेड बैग, रिसाइकल वाला कच्रा और वाइट बैग, कांट से जुड़ा कच्रा शामिल है सरकार की तरफ से बायोमेडिकल वेस्ट की हैंडलिंग, ट्रीटमेंट और डिस्पोजिंग का काम Solid Waste Management Rules 2016 और बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स के तहत करने के निर्देश दिये गए है विभिन प्रकार के बायोमेडिकल वेस्ट का निस्थारण इस प्रकार किया जा सकता है पीला, मानव के शारिरिक अंग, जानवरों के शारिरिक अंग, पीले रंग की गैर क्लोरीन युक्त प्लास्टिक की थैलिया बस्मी करण या प्लाज्मा पाइरोलिसिस या गेहरा दफन करके उपरोक्त सुविधाओं के अभाव में आटो क्लेविंग या माइक्रो वेविंग अपशिष्ट को उर्जा निर्मान के लिए भेजा जाए पुरानी और बची हुई दवाएं पीला रंग, गैर क्लोरीन युक्त प्लास्टिक बैग या कंटेनर एक्स्पायट दवाएं वापस दवा निर्माताओं के पास भेजी जाएं भस्मी करण द्वारा दवाओं का निप्टान किया जाए रासाइनिक कच्रा पीला रंग, गैर क्लोरीन युक्त प्लास्टिक बैग या कंटेनर, भस्मी करण या प्लाजमा द्वारा निप्टान, रासाइनिक तरल कच्रा, रिसाव रहित, अलग संग्रह प्रणाली, अन्य अपशिष्ट जल में मिलने से पहले तरल रासाइन, अपशिष्ट का पूर्व उपचार, रक्त से दूशित गद्दे और बिस्तर, गैर क्लोरीन युक्त पीला प्लास्टिक बैग या पैकिंग के लिए उप्युक्त सामकरी, गैर क्लोरीन युक्त रासाइनिक कीटान शोधन, उसके बाद भस्मी करण या प्लाजमा, सूक्ष्मजीव विज्ञान, नियंत्रन संगठन या विश्व स्वास्तिय संगठन के दिशा निर्देशों के अनुसार, साइट पर ही गैर क्लोरीन युक्त रसायनों द्वारा भस्मी करण, लाल, दूशित अपशिष्ट, पुनह नवीनी करण योग्य, लाल रंका गैर क्लोरीन युक्त प्लास्टिक या कंटेनर, आटो क्लेविंग या माइक्रो वेविंग के बाद अपशिष्ट का उर्जा निर्मान, इंधन या सडक निर्मान के तौर पर इस्तिमाल, भराव के लिए प्लास्टिक कच्रे का इस्तिमाल निशेद होना चाहिए, सफेद, पारदर्शी, धातु से बना नुक पिछले कुछ वर्षों में देश के अलग-अलग शेहरों में 200-250 बायोमेडिकल वेस्ट फैसिलिटी बनाई गई है, जहां उच्चतापमान पर इस कच्रे को जला दिया जाता है, ये फैसिलिटी प्लांट 600-700 शेहरों में बायोमेडिकल कच्रे का निस्तारण कर रहे हैं, जिन शेहरों में फिलहाल ये सुविधा उपलब्द नहीं है, वहां एक फैसिलिटी प्लांट बनाने का काम बड़े स्तर पर जारी है, इसके अलावा स्वस्त भारत मेशन के तहत सरकार बड़े स्तर पर कच्रा प्रबंधन की जानकारी के लिए जागरुकता अभियान भी च रक्षित रख पाएं